वेलकम बैक माई चैनल आज किस वीडियो में हम बनाएगे बहुत खुपसरा ट्राउजर का डिजाइन तो चले शुरू करते हैं हमें सबसे पहले अपने फैबरिक की इस तरह से दो लंबे पत्टी कट कर लेनी हैं जिसकी चोड़ाई है 4 इंच और लंबाई है 14 इंच अब इन पत्टे को हम इस तरह से फॉल करेगे और फॉल करने के बाद में हम इस तरह से बीच में एक माक कर लेगे लएगे हाथ से ही इस तरह से अब हम इसकी cutting कर लेगे और इसको two parts में divide कर लेगे तो देखे विखले सी तरीके से अब हमें इस दूसरी पटी को भी two parts में divide कर लेना है तो देखे मैंने इनको divide कर लिया है अब हम लेते हैं कुछ इस तरह की लंबी डोरी ये मैंने पहले से बना कर ready की है कि इस तरह कि हमें अपने फैब्रिक के लंबी ड्वरी बनाकर रेडी कर लेनी है, इन ड्वरी से मुझे चोटे चोटे पीसिस कट करने हैं, इस तरह से हम इन ड्वरी से लगबग तीन तीरी न्च के पीसिस कट कर लेगे, तो देखे मैंने सभी पीसिस को cut कर लिया है अब हम लेगे इस तरह से अपने फैबरिक के एक पट्टी और इस पट्टी पर हम इन डोरी को अंदर की साइड में रखकर कुछ इस तरह से stitch करेगे सब्सक्राइब करने तो चल्licht ने इस तरह से हम डौरी को मिला कर बिलकुल रखेगे और फिर थोड़े से ग्यापके बाद में तो इस तरह से थोड़ो फड़ो पट्टी पर मुझे डिया को इस पर स्टिच कर लेना है तो देखे इस तरह से मैंने डिया भी कुछ यहां अब लेगे दूसरी πट्टी और इस परता करतेँ भी रहें हमें अच्छे से सैट करने के बाद के साइड में सलाई लगा लेना है तो देखिए आप हम पती को कोले ़िजा करा लेगे और सीधा करने के बाद हम इस princopal करेंगे और उसको अच्छे से सैठ कर लेगे तो कि मेरि पत्त एकदम सैट हो गई है हाथ से ही अब अब हम अपने दूसरी पट्टी लेते हैं इस पट्टी को हमें अपने इस डोरी वाली पट्टी के साथ में कुछ इस तरह से रखना है और जहां मैंने डोरी लगाई हैं उनके बिल्कुल सेंटर में हम इस तरह से माक कर लेना है पूरी पट्टी पर बिल्कुल इसी तरह से हम म इस तरह से हमें डोरी को रखनी है अंदर की साइड में और बिल्कुल इसी तरीके से पुरी पट्टी पर स्टिच कर लेना है और इस पट्टी को भी हमें इस वाली पट्टी के जैसे ही रेडी कर लेना है तो देखे मैंने दूसरी पट्टी को रेडी कर लिया है अब हम दोनों पट्टियों को इस तरह से आमने सामने रखेगे और इन डोरियों को एक दूसरे के बीच में अच्छे से फ़सा लेगे हमारी डोरिया एक दूसरे के उपर इस तरह से आने चाहिए यह देखे इस तरह हमें इनको अच्छे से हाथ से सेट कर लेना है तो देखे मैंने सभी डोर कर लिया है अब हम इस पट्टी को इस तरह से पकड़ेंगे और इन डोर्यों को पकड़ कर अच्छे से टाइड कर लेगी और हम बीच में एक सिलाई लगाएगी जिससे कि हमारी डोरी अच्छे से सैट हो जाएगी दोनों पट्टी आपस में जुट जाएगी देखे इस तरह स हम दोनों साइड की डोर्यों को इस तरह से पकड़ के खीचेगे और इनको बीच में से सिलाई लगाकर सेट कर लेगे तो देखें मैं इस लाए लगा लिया कितने अच्छे से मेरे डूरे सेट हो गई है अब हम इंडूरे के बीच में गोल्डन कलर के मोती अटेच करेगे तो इस तरह से हमें इन डूरे के बीच में अपने गोल्डन कलर के मोती को अटेच कर लेना है बहुत ही आसान तरीके से अटेच हो जाएगी और इनसे इस डिजाइन के लुप बहुत ही ज़्यादा प्यारा आएगा तो देखे इस तरह से मैंने सभी डोरों के बीच में गोल्डन कलर के मोती को लगा लिया है तो देखे आगे की डिजाइनिंग के लिए मैंने कुछ ट्रैंगल्स बना के रेडि करके रखे हैं यह देखे मैं आपको इनको दिखा देती हूँ इस तरह से थिरी बाई थिरी के मैंने यह ट्रैंगल्स बनाई हैं इनको प्रेस करके अच्छे से से सेट कर लिया है अब इन triangles को हमें इस तरह से एक बार और फोल्ड कर लेना है दोनों साइड से और इसको stitch कर लेना है इसी तरह से हम सभी triangles को बनाकर stitch करके ready कर लेगे यह triangles हमें काफी जादा बनाकर ready करने हैं अपने design के दोनों साइड में हम इनका use करेगे तो इस तरह से हम सभी triangles को बनाकर ready कर लेगे stitch करके तो देखे guys मैंने इस तरह से इनको ready कर लिया है अब हम इनको इस तरह से अंदर की side अपने design के उपर रखेगे इस तरह से और इनको side से stitch करेगे बिल्कुल इसी तरह से हमें दूसरे side भी इनको रखना है और side में रखकर stitch कर लेना है तो चले stitch करते है इस तरह से अच्छे से set करते हुए हम इनको stitch कर लेते हैं इनके बीच में हमें कोई भी gap नहीं देना है एक दूसरे एक साथ मिलाते हुए अच्छे से इनको रखना हे और stitch कर लेना है अब दूसरे साइड भी बिलकुल इसी तरीके से हम इनको stitch कर लेगे तो देखिए लगबग दोनों साइड से मैन इनको stitch कर लिया है तो देखे, दोनों साइड में श्टिच करने की बाद में कुछ इस तरह से मेरे डिजाइन लग रहा है अब हम लेते हैं इस तरह से एक लंबी पट्टी जिसकी चोड़ाय मैंने रखिया दो इंच इस पट्टी को हमें इसके उल्टी साइड में इस तरह से लगाना है अब इसको हम सिधा करके ष्टिच कर लेगे। अच्छी से सैट करते हैं ने श्टच कर लेना है। इस तरह से हम इसके किनारे पर रखना है। इस सालेट से स्टिच कर लेना है। इस तरह से हम इसको अपने डिजाइन के साथ अटेज कर लेगे अब बिल्कुल इसी तरह से हमें दूसरी पट्टी को लेना है और इसको भी सेम इसी तरह से फॉल करके इसके साथ में हमें गोटा पट्टी लैस को अटेज कर लेना है सेम तो देखे मैंने दोनों साइट पट्टे को लगा कर गोटा पट्टी लैस को लगा कर इसको रेडी कर लिया है अब हम इसके साथ अपने पैंट को पोचे को अटेच करेगे तो इस तरह से हम इसको फॉल करेगे और इसके उपर अपने दिजाइन को रखकर स्टीच कर लेगे तो देखे गाइस मैंने अपने पैन्ट के साथ इसको अटेच कर लिए है कितना प्यारा मेरा दिजाइन लग रहा है डोरी और परल यह डिजाइन कितना खुबसूरत लग रहा है अगर अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लेज मेरे चैनल को सब्सक्राइब केजे मिलते हैं आपको अपने नई वीडियो में इसी तरह के नए नए डिजाइन के साथ तब तक के लिए बाबाई